मित्रों नमस्कार, Sidh Ayurveda चैनल पर आपका स्वागत है। और आज फिर एक महत्वपूर्ण नुस्खा आयुर्वेद को आगे बढ़ाते हुए, इसमें आपका विश्वास जागृत करते हुए एक महत्वपूर्ण नुस्खा आज मैं आपको देने जा रहा हूं। मित्रों, मैंने देखा है कि अधिकतर व्यक्ति पेट के रोगों से पीड़ित है और उन सब के अलग अलग सिम्टम हैं। आज मैं I B S संग्रहणी के विषय में आपको बताऊंगा। हालांकि इस विषय पर मैंने एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो पहले डाल चुका हूं और उसमें कई कामयाब औषध मैंने आपको बताई है और कई भाई बहन उससे लाभ भी उठा रहे हैं। परंतु कई व्यक्तियों ने अपने अपने सिम्टम का वर्णन किया है, उसी के अनुसार मैं इसमें कई वीडियो आपको देने वाला हूं। और आज जो सिम्टम मैं इसमें शामिल कर रहा हूं उसमें है बार बार पतले दस्त होना, आव आना, पेट में वायु की गुड़गुड़ाहट होना, भूख नहीं लगना, अरुचि और खाना पीना शरीर में नहीं लगना। तो इस प्रकार के सिम्टम जिस व्यक्ति में होते हैं उसको यह संग्रहणी का ही रोग है, I B S जिसे कहते हैं, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। तो उसकी एक औषध मैं आपको बताता हूं। इसमें सिर्फ दो औषधियां आपको प्रयोग करनी है। सबसे पहले आपको लेना है बिलवादी चूर्ण। बिलवादी चूर्ण ये सब आपको आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर प्राप्त हो जाता है। इसमें से पाँच ग्राम की मात्रा आप अपनी आवश्यकता के अनुसार जिस प्रकार के भी आपको सिम्टम है, यदि अधिक है तो तीन बार और यदि कम है तो दो बार। इसकी मात्रा आप अपनी स्थिति के अनुसार, अपने रोग के अनुसार सेट कर सकते हैं। और खाली पेट इसको लेना है, आधा घंटा पहले ताजे पानी से ले, ले लिया करें। और खाना खाने के बाद मुस्तकारिष्ट, ये भी एक अरिष्ट है, मुस्तकारिष्ट की पंद्रह मिलीलीटर की मात्रा बराबर पानी मिला करके सुबह शाम खाना खाने के आधे घंटे पश्चात आप पी लिया करें। तो इन दो औषधियों का यदि आप प्रयोग करेंगे तो बार बार दस्त जाने की आदत जो आपकी है वो नहीं रहेगी, खाना पचेगा और ठोस पाखाना आएगा, जिससे आपको शरीर में शक्ति आएगी और किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। तो इस प्रकार से आप इससे लाभ उठाएं और ये दोनों औषधियां आपको मेडिकल स्टोर पर सरलता से उपलब्ध हो जाएंगी। और अपने खाने पीने का परहेज अवश्य किया करें, तले भुने पदार्थ ना लें, अधिक से अधिक दही और मट्ठे का प्रयोग करें, बाजरे की रोटी कच्चे केले की सब्जी, पका केला भी खाएं। इन सब से इसमें बहुत लाभ आता है और इस प्रकार से आप फ़ायदा उठाएंगे तो आपको अत्यंत लाभ आएगा। भाइयों बहनों, चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर भी किया करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।